Welcome to my YouTube channel. Dear viewers, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे India and the Great Depression. ये टॉपिक ऐड हुआ है पेज नंबर 73 पे, पैरा नंबर 7 अंडर 3.5। डिवर्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Great Depression का जम्मू कश्मीर की इकोनॉमी पे, जम्मू कश्मीर की सोसाइटी पे क्या असर पड़ता है। जैसा कि आप जानते हैं कि Great Depression जो 1929 में वर्ल्ड में आया था, उसका इम्पैक्ट India पे भी बहुत बुरा पड़ा। परहैप्स दुनिया की हर किसी कंट्री पे बहुत ही गहरा इम्पैक्ट पड़ा Great Depression का। अब जम्मू एंड कश्मीर में क्या इम्पैक्ट पड़ा Great Depression का, ये समझने की कोशिश करते हैं। जम्मू एंड कश्मीर जो रीजन है ये इम्यून नहीं था वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन का, यानी इसमें इम्यूनिटी नहीं थी, बल्कि इस पे भी असर पड़ा world wide great economic depression का। अब इसका एक डिजास्ट्रस इम्पैक्ट, एक बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ा यहाँ की एग्रेरियन और नॉन एग्रेरियन सेक्टर्स पे, यानी जो लोग एग्रीकल्चर से वाबस्ता थे उन पे भी असर पड़ा और जो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के साथ वाबस्ता थे, क्राफ्ट्स के साथ वाबस्ता थे, शाल के साथ वाबस्ता थे, कश्मीरी शाल के साथ वाबस्ता थे, सिल्क प्रोडक्शन के साथ वाबस्ता थे, उन पे भी बहुत ही ज़्यादा गहरा इम्पैक्ट पड़ा, बुरा असर पड़ा। तो Great Depression जो था इसका एक ग्लोबल इम्पैक्ट था, पूरी दुनिया पे इसका इम्पैक्ट पड़ा। मेनली इम्पैक्ट जो पड़ा, एग्रीकल्चरल प्राइसेस डिक्लाइन हो गई। जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है, जो फसलें निकलती हैं, उनकी प्राइसेस में बहुत ही ज़्यादा कमी आ गई। अब पीजेंट्स के पास जो क्रॉप्स हैं उन्हें पैसे ही नहीं मिल रहे हैं, उनका फसल जो है वो बिकता ही नहीं है, उन्हें कम पैसे मिल रहे हैं उस फसल के लिए। अब जो ऑलरेडी फिक्स किया गया है रेवेन्यू, हाई रेवेन्यू, वो वो कैसे पे करेंगे? एक पीजेंट जो है उसके पास कुछ कनाल ज़मीन है, उसको एक particular sum of amount fix किया गया है लैंड रेवेन्यू, उस उसको कल्टीवेशन निकलती थी, फसल निकलता था, उसको वो बेचता था, फिर वो लैंड रेवेन्यू देता था। अब चूंकि पैसे बहुत कम मिलते हैं उस फसल के उसे, अब वो टैक्स कैसे देगा? जब वो टैक्स नहीं दे पा रहा है वो इंडेब्टेडनेस में फंस जाता है और उसकी कंडीशन बहुत ही घटिया हो जाती है, वो इसकी कंडीशन बहुत ख़राब हो जाती है। अब एग्रेरियन इंडेब्टेडनेस क्या है ये हम समझेंगे, यानी वो कर्जे में दब जाता है, उसे टैक्स तो देना है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन हुई, उस एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन का उसे पैसा कम मिल रहा है, अब टैक्स देने के लिए वो उधार लेता है, मनी लेंडर से पैसा उधार लेता है सूद पे। अब सूद पे चूंकि पैसा लिया है, अब वो सूद के सिस्टम के अंडर फंस जाता है और उसकी कंडीशन पहले से ज़्यादा ख़राब हो जाती है, हालत ख़राब हो जाती है पीजेंट्स की।
और जो वर्किंग क्लास, ये तो पीजेंट्स का की बात हुई, अब वर्किंग क्लास की अगर हम देखें, जो शाल के कारखानों में काम करते थे या दूसरे कारखानों में काम करते थे, अब उनकी हालत भी ख़राब हो गई क्योंकि Great Depression की वजह से उनको काम छोड़ना पड़ा, काम ही कम हो गया। जब किसी शाल फैक्ट्री में कोई काम करता है, शाल अब बिकते ही नहीं है, शाल की प्राइसेस भी कम हो गई, तो शाल के फैक्ट्री ओनर जो है उन्होंने वर्कर्स को निकाल दिया। अब अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा हो गई। जब अनएम्प्लॉयमेंट हो गई मीन्स वो पैसा नहीं कमा रहे हैं। अब फूड शॉर्टेज हो गई और स्टारवेशन हो गई, वो भूख से मरने लगे। इसी तरह इंडस्ट्रियल सेक्टर में जो लोग काम करते कर रहे थे, शाल फैक्ट्री में काम कर रहे थे, कारपेट वीविंग इंडस्ट्री में काम कर रहे थे, जो नमदेज बना नमदा बनाते हैं, सिल्क फैक्ट्रीज में जो काम कर रहे थे, पेपर माशी में जो काम कर रहे थे, अच्छा इसके अलावा सिल्वर और बाकी हैंडीक्राफ्ट्स में जो लोग काम कर रहे थे, उनकी हालत भी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन की वजह से, क्योंकि जब फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज और कारखानों का माल बिकता ही नहीं है तो ओनर्स ने क्या किया, इनको वर्कर्स को निकालना शुरू कर दिया। जब इनको निकाल दिया जाता है, इनके पास रोज़गार नहीं है, इनके पास पैसा नहीं है, ये कहाँ से पैसा लाएंगे और खाएंगे और बाकी अखराजात पूरा करेंगे। एज ए रिजल्ट इनकी कंडीशन डिटीरियोरेट हो जाती है, बहुत ही ख़राब हो जाती है। अब जो ट्रेड है ये डिसलोकेट हो गया। यहाँ पे पहले ट्रेड चलता था, कश्मीरी प्रोडक्ट्स जो है बिकते थे, अब नहीं बिक रहे हैं। इसका बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ता है कश्मीर के आर्टिजन्स पे। तो इस टाइम कश्मीर के लोग जो हैं उनके पास बहुत ही ज़्यादा ग्रीवेंसेस थी, गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ शिकायतें थी। अब एक नया वर्ड जो है वो जो ऐड हुआ है यहाँ पे वो है इंडेबिटेडनेस। अब क्या है इंडेबिटेडनेस? इंडेबिटेडनेस है कि आपको पैसा पे करना है। अब कर्ज, कोई कर्जा कर्ज के नीचे दब जाता है। जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पे लोग गरीबी की वजह से पैसा उधार लेते थे, बारो करते थे मनी लेंडर्स से, क्योंकि इन्हें पैसा चाहिए फूड खरीदने के लिए, कपड़ा खरीदने के लिए, बाकी जो शादी वादी करनी है उस टाइम इन्हें पैसा चाहिए। अब चूंकि ये पैसा इनके पास नहीं होता था, ये कहाँ से लाते थे? सूदखोरों से लाते थे, ये मनी लेंडर से पैसा लाते थे। अब मनी लेंडर ने कहा है भाई एक साल में ये पैसा दे दो, ठीक है, नहीं तो एक साल के बाद टेन परसेंट जो है आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब चूंकि ये गरीब है, साल तक इन्होंने पैसा नहीं दिया, ये वन हंड्रेड रुपीज़ इनका हो गया वन हंड्रेड एंड टेन, फिर वन हंड्रेड टेन पे टेन परसेंट इंटरेस्ट लगता था, फिर उस जो बनता था फॉर एग्जाम्पल वन हंड्रेड ट्वेंटी one उस पर इंटरेस्ट लगता था। और एक टाइम पहुंचता था कि ये एक सौ रुपया कभी दस लाख रुपए बन जाते थे या लाख रुपया कभी बन जाता था। और एज ए रिजल्ट एक जनरेशन लोन जो है वो अदा नहीं कर पाती थी, फिर नेक्स्ट जनरेशन, यानी बाप ने कर्जा लिया है दस रुपये, तो फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा जो है काफ़ी जनरेशन्स तक ये कर्ज उतार ही नहीं पाते थे। इस तरह इस सूद के निज़ाम के अंडर कश्मीरी पीजेंट्स फंस जाते थे, ट्रैप हो जाते थे एंड ट्रैप हो जाते थे। यह हालत थी कश्मीरी पीजेंट्स की। अब दो क्वेश्चंस ऐड हुए हैं इस चैप्टर में। एक तो शॉर्ट आंसर ऐड हुआ है, briefly describe the impact of economic depression on the economy of Jammu and Kashmir. ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, पीडीएफ भी आपको मिल सकती है, व्हाट्सएप मुझे कर सकते हैं आप लोग। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन जो ऐड हुआ है लॉन्ग आंसर में, discuss how Kashmir's location on Silk Route shaped the economy and culture of this region. ये भी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। जो एडिड क्वेश्चंस पे मैंने वीडियो बनाई है, प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं और वो वीडियो जो है वहाँ से ये क्वेश्चंस आप लिख सकते हैं। Thanks for watching this video.